Namaskar Doston. दोस्तों इस वीडियो को देखिए, ये यूपी सरकार की पुलिस और छात्रों के ऊपर लाठियां चला रही है। देखिए कैसे पुलिस लाठी चार्ज करके छात्रों को खदेड़ रही है, उनको मार रही है। ये तस्वीर प्रयागराज के UPSC दफ्तर के बाहर की है। दरअसल दोस्तों UPSC ने PCS प्री 2024 का एग्जाम 7 और 8 दिसंबर को और RO ARO प्री 2023 का री एग्जाम 22 और 23 दिसंबर को दो शिफ्ट में कराने का फैसला लिया है। इसी फैसले का छात्र विरोध कर रहे हैं। उनकी मांग है कि एग्जाम एक दिन में कराया जाए, क्योंकि इससे पहले परीक्षा एक ही दिन में एक ही शिफ्ट में होती थी। ये रूल पहली बार लागू किया गया है, इसलिए छात्र विरोध कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि एग्जाम एक ही शिफ्ट में कराया जाए। लेकिन दोस्तों छात्र की इस मांग को मानने की बजाय यूपी सरकार की पुलिस उनके साथ कैसा बर्ताव कर रही है उसको आपने वीडियो में देखा भी। हम आपको एक बार फिर वीडियो दिखाते हैं, देखिए उन पर लाठी चलाई जा रही है। दोस्तों RO ARO 2023 का प्री एग्जाम 11 फरवरी को कराया गया था। फिर शाम को ही सोशल मीडिया पर पेपर लीक की खबर सामने आई। उसके बाद छात्रों ने विरोध किया तो पेपर को रद्द कर दिया गया। योगी सरकार ने छात्रों से कहा कि 6 महीने के अंदर ही पेपर कराया जाएगा, लेकिन 9 महीने बाद डेट अनाउंस की गई और डेट भी ऐसी कि छात्र विरोध करने को मजबूर। दोस्तों अभी हाल ही में झारखंड में प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि अगर हमारी सरकार आएगी तो युवाओं को नौकरी पक्की। उत्तर प्रदेश में सरकार भारतीय जनता पार्टी की ही है, वहां पर छात्रों के साथ ऐसा व्यवहार किया गया। एक तो छात्र लंबे समय से वैकेंसी आने का इंतजार करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, अगर वैकेंसी निकाली भी जाती है तो पेपर लीक हो जाता है और पेपर लगभग एक साल के लिए टाल दिया जाता है। उसके बाद अगर री एग्जाम की डेट अनाउंस होती है तो उसमें नए रूल बनाए जाते हैं, जिससे विवाद शुरू हो जाता है। जब छात्र विरोध करते हैं तो उन पर लाठीचार्ज किया जाता है, जैसे प्रयागराज में किया गया। यूपी सरकार की पुलिस के इस बर्ताव की लोग निंदा कर रहे हैं। इस पर सियासत भी शुरू हो गई है। विपक्ष भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर तंज कस रही है। किसने क्या कहा है वो भी आपको बता देते हैं। Congress के एक्स हैंडल से लिखा गया है, Narendra Modi घूम घूम कर प्रचार कर रहे हैं कि BJP सरकार बनने पर पक्की नौकरी दूंगा, लेकिन हकीकत यह है कि चाहे महाराष्ट्र हो, गुजरात हो या फिर उत्तर प्रदेश, हर जगह बेरोजगार की भीड़ देखने को मिलती है। ये वो राज्य हैं जहां BJP की सरकार है, लेकिन Narendra Modi यहां के युवाओं को पक्की नौकरी देने की बात नहीं करते। वीडियो यूपी का है, बेरोजगारों की भीड़ देख लीजिए। वहीं Samajwadi Party के एक हैंडल से लिखा गया है, फिर छात्रों पर दिखी योगी सरकार की तानाशाही। प्रयागराज में UPPSC और RO की परीक्षा को एक ही पाली में कराने की मांग को लेकर शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे हजारों छात्रों को पुलिस ने लाठीचार्ज कर खदेड़ा। शर्मनाक, छात्र नौजवान के लोकतांत्रिक अधिकार भी छीन रही भाजपा सरकार। जन विरोधी ये निकम्मी सरकार जल्द होगी सत्ता से बाहर। इसके अलावा Congress प्रवक्ता Supriya Shrinet ने लिखा है, उत्तर प्रदेश में प्रदर्शन करते बेरोजगार युवाओं पर आज लाठियां बरसाई जा रही है और झारखंड में Narendra Modi पक्की नौकरी का जुमला फेंक रहे हैं। मतलब हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। इसके अलावा एक रिजवान हैदर नाम के यूजर ने लिखा है, महाराज जी ने कहा था कि दुनिया नौकरी के लिए उत्तर प्रदेश आएगी, आप लोग यकीन नहीं कर रहे थे। देखिए किस तरह से पुलिस घसीट घसीट कर युवाओं को नौकरी दे रही थी। अब बताओ और किसी को नौकरी चाहिए? तो इस तरह से तमाम लोग और विपक्ष छात्रों के हित में आवाज उठा रही है और छात्रों के साथ यूपी सरकार की पुलिस ने जैसा बर्ताव किया है उसकी निंदा कर रही है। फिलहाल इस पर आप क्या कहना चाहते हैं, आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, चलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।